Hello and welcome to another learning video. CA Kalpesh Vithalani this side. Again आज हम एनालिसिस करेंगे मार्केट का, bank Nifty और Nifty का। इंट्राडे में क्या मूवमेंट हुआ, आज Nifty के एक्सपायरी भी थी और काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ है। काफ़ी दिनों बाद एक अच्छी खासी बड़ी ग्रीन कैंडल देखने मिली है। तो स्ट्रेट अवे चार्ट पर चलते हैं और bank Nifty में देख लेते हैं आ, क्या मूवमेंट आया। तो देखिए, सबसे पहले bank Nifty का मेरा डेली का चार्ट ओपन है। सो डेली के चार्ट में आज एक ओपन लो बना है, ऑलमोस्ट forty eight thousand zero five का ओपन हुआ और forty seven thousand nine ninety nine point nine ऐसा परफेक्ट वाला लो बना है, मतलब सिर्फ पाँच पॉइंट का फ़र्क है और वहाँ से स्ट्रेट फॉरवर्ड अपसाइड की मूवमेंट आ गई है bank Nifty में। तो हमने जो पिछले हफ्ते से जो ड्राइंग करते आ रहे हैं तो वो ड्राइंग को वापस मैं इनेबल कर देता हूँ। अभी ड्राइंग को मैंने डिसेबल किया है। तो ऐसे ही चार्ट अगर देखेंगे तो भी हमें पता चल रहा है कौन कौन से रेजिस्टेंसेस हो सकते हैं। तो एक ये रेजिस्टेंस था जो अब सपोर्ट का काम कर रहा था और हमने बात भी किया था इस रेजिस्टेंस को निकालने के बाद अच्छा मूव आ सकता है। और अभी ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं जो ये एकदम हाई वाला है सिनेरियो, फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास मार्केट जाने की तैयारी कर रहा है। Forty nine thousand, forty nine thousand five hundred तक भी जा सकता है। तो ये हमारे ड्राइंग्स आ गए जो हमने किए थे। तो ये एक सपोर्ट लाइन हमने यहाँ पर बनाई है, एक सपोर्ट लाइन यहाँ पर बनाई है। ये भी एक जोन 15 मिनट के चार्ट से आ रहा होगा और ये आवरली चार्ट से आ रहा होगा। तो हम अगर देखते हैं तो कहीं ना कहीं ये एक रेजिस्टेंस जोन था जिसकी हमें बात की थी। आवरली चार्ट में चलते हैं तो थोड़ा और पिक्चर क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, आवरली चार्ट में हमने फिबोनाची लगाया था जो ऊपर से नीचे का था कि लास्ट का जो डाउन ये मूव आया है इम्पल्स, उसका करेक्शन कैसे हो सकता है। तो हमने सबसे पहले कल डिस्कस किया था कि ये जो जोन है यहाँ पर कहीं पे मार्केट को सपोर्ट लेना चाहिए ओपन होने के बाद। तो देखिए, सुबह में आज पहली कैंडल ने ही एक अच्छा खासा मूव दे दिया और उसी ने ब्रेकआउट दे दिया इसका। जो ये जोन हम बात कर रहे थे कल forty eight thousand two hundred से forty eight thousand three fifty, ये वन फिफ्टी पॉइंट का जो जोन था, हमारा ये प्लानिंग था कि ये जोन को एक बार अगर bank Nifty निकालेगा तो उसके बाद अच्छा मूवमेंट आएगा। तो जब छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे तो ये जो दो कैंडल है इसने पुल बैक का काम किया है और पुल बैक के बाद जब ये अच्छा खासा ग्रीन कैंडल बना तो वहाँ से एक अच्छा मूव आया है। हमारा टारगेट हालांकि फर्स्ट टारगेट forty eight five fifty के आसपास का था जो रीच हो गया। और उसके बाद अब ये देखा जाए तो हम ये Bearish फिबोनाची को यूज़ करके एक लास्ट लेवल जो है वो निकाल सकते हैं और वो है forty eight thousand eight hundred. तो अगर कल मार्केट गैप अप खुलता है और ये फोर्टी एट फाइव हंड्रेड से लेके फोर्टी एट एट हंड्रेड के बीच में, ये तीन सौ पॉइंट की रेंज में, और ये एक जो रेड चली आ रही है हमारी प्रीवियस रेजिस्टेंस लाइन, ये रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर अगर खुल जाता है मार्केट तो मेरे ख्याल से कल एक वापस से एक बुलिश मूव दिखने मिल सकता है और थोड़ा पुल बैक का वेट करना बहुत ज़रूरी है। और अगर नीचे के साइड में थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है ये एरिया में 48,500 से नीचे और फोर्टी एट फोर फोर हंड्रेड के बीच में, तो मार्केट थोड़ा सा साइडवेज हो जाएगा और थोड़ा ज़्यादा गैप डाउन खुलता है तो अगेन ये पुल बैक जो एरिया हमारा है, ये एरिया से मार्केट वापस ऊपर की ओर जा सकता है। जो 48,200 और 48,350 वाला एरिया है वहाँ से सपोर्ट लेके वापस भी bank Nifty ऊपर जा सकता है। अभी 15 मिनट के चार्ट में चलते हैं और देख लेते हैं कि किस तरीके से आज एक परफेक्ट पुल बैक के साथ हमको एंट्री मिल जाती ट्रेडिंग करने के लिए। सो, अगर हम देखें तो पहली दो कैंडल ने ही इसका ब्रेकआउट कर दिया था और ब्रेकआउट के आसपास एक हैमर कैंडल मिली थी। हैमर कैंडल में अगर ब्रेकआउट में ट्रेड करते तो ठीक है, और जो लोग पुल बैक का वेट करते हैं उन्होंने ये ग्रीन कैंडल में भी एंट्री बनाई होगी तो उनका स्टॉप लॉस गया नहीं होगा क्योंकि काफ़ी दूर था, राइट। और अगर वापस से ये छोटी सी जो ब्रेकआउट की कैंडल है उसमें एंट्री की होगी तो अच्छा खासा पॉइंट मिलेगा। और यहाँ से एक बार शॉर्ट के लिए भी जो प्रॉफिट बुकिंग हमारा लेवल है, यहाँ से ये जो हमने एक रेड लाइन पहले से मार्क करके रखी है रेजिस्टेंस की, वहाँ से ये रेजिस्टेंस भी एक लेकर थोड़ा सा मार्केट नीचे आया है। तो इतना खासा अच्छा मूव के बाद जो लोगों को प्रॉफिट हो रहा होगा वो लोग ने प्रॉफिट बुकिंग भी कर ही लिया होगा। तो कल वही सेम सिनारियो है कि ये लेवल पे अगर कहीं पे मार्केट ओपन हो जाता है, ये जोन जो है, ये जोन में अगर मार्केट कहीं ओपन होता है तो मार्केट में थोड़ा साइडवेज रहने का चांसेस ज़्यादा है। और अगर मार्केट कहाँ पर ये लेवल पे ओपन होता है थोड़ा सा हायर फोर्टी एट एट हंड्रेड के ऊपर, लेट से ये लेवल पे कहीं पे, तो चांसेस है कि थोड़ा सा मार्केट यहाँ से एक पुल बैक लेगा यहाँ तक और यहाँ से फिर मार्केट ऊपर चला जाए। और ये लेवल जो है इसका टारगेट 49,086 मतलब 49,000 के आसपास का टारगेट एक बन सकता है, राइट। तो ये एक सिनारियो बन सकता है। दूसरा सिनारियो बन सकता है कि मार्केट यहाँ कहीं पे खुल जाए, तो यहाँ कहीं पे खुल जाए तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन का इसके बीच में वेट करेंगे और हल्का सा एक नीचे मार्केट आए और यहाँ से ऊपर जाए तो फिर वापस सेम लेवल तक का टारगेट यहाँ तक का बन सकता है। तो क्योंकि क्या है कि यहाँ पे लोगों को ब्रेकडाउन दिखाना भी ज़रूरी है, तो होगा क्या पता है, यहाँ से ये लेवल का लोगों को पहले ब्रेकडाउन दिख जाएगा, तो वो ब्रेकडाउन जब दिख जाएगा उसके बाद लोग यहाँ पर बेरिशनेस में फंसेंगे। ये जो लेवल है 48,200, अगर इसको ब्रेक करके फिर ऊपर जाता है तो कहीं ना कहीं जो बैड ट्रैप है उसका काम यहाँ पर होगा। तो वो बैड ट्रैप की वजह से भी मेरे ख्याल से हमें एक अच्छा मूव मिल सकता है। अभी Nifty के एनालिसिस करते हैं। Nifty के पहले डेली चार्ट में चले जाते हैं, इसको हाइड कर देते हैं हमारे जो भी ड्राइंग हमने किए थे, और फिर चार्ट में चलते हैं।
तो अभी हम यहाँ से चले जाते हैं Nifty के चार्ट में और देख लेते हैं Nifty में क्या मूवमेंट हो सकता है। तो Nifty में भी सिमिलर है, बुलिश एंगल्फिंग टाइप का कैंडल स्टिक पैटर्न बना है। अगर आप देखें तो पिछले दो दिन का जो यहाँ पर मूवमेंट था, दो दिन की जो छोटी छोटी रेड कैंडल थी उसको पूरा कवर किया है और एक शॉर्ट कवरिंग टाइप की रैली Nifty ने यहाँ पर बना दी है। तो ये एक अच्छे संकेत है मार्केट के लिए कि मार्केट एक जो ये लो है उसने प्रोटेक्ट किया और वहाँ से हाई की ओर जा रहा है। तो हमारे सारे ड्राइंग्स को अगर हम लाते हैं तो कुछ ड्राइंग्स जो है वो वन आवर और फिफ्टीन मिनट के चार्ट में है, तो वो यहाँ पर थोड़े वियर्ड दिख रहे होंगे। सो अभी हम चलते हैं और वन आवर के चार्ट में चलते हैं। और देखिए वन आवर के चार्ट में हमने कल बहुत बार डिस्कस किया था और मैंने बार बार बताया था कि 22,340 का जो लेवल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और दूसरा जो इम्पोर्टेंट लेवल था वो 22,490 टू 517। तो ये जो 20 पॉइंट का जोन था, तो हमारा ये टारगेट था कि ये 20 पॉइंट का जो जोन निकालेगा तब मार्केट में twenty two thousand six twenty का टारगेट निकल के आ सकता है। ये टारगेट कहाँ से आया था? ये टारगेट आया था गैप डाउन से। अगर हम देखें तो ये जो गैप अप और गैप डाउन का जो जोन था वहाँ से, और ये जो गैप फिल करने का हमारा एक टारगेट था। और फिबोनाची जब हमने रिवर्स यहाँ से लगाया था ऊपर से नीचे तो वो टारगेट बन रहा था। एक बार वापस से लगा के देख लेते हैं यहाँ पे। तो टॉप से अगर मैं बॉटम में फिबोनाची लगाता हूँ तो आप देखिए ये 22,624 के आसपास का ये लेवल आ रहा था जो हमने मार्क किया था। अभी नेक्स्ट क्या हो सकता है कल के दिन में? आ, कल के दिन में अगर मार्केट पहले 15 मिनट के एक बार चेक कर लेते हैं, फिर हम लोग कल ओपन का बात करते हैं। तो 15 मिनट में देखिए आज क्या हुआ। एक थोड़ा सा मुझे सरप्राइजिंग लगा कि लो जिन्होंने ओपनिंग में बाय कर लिया था, मार्केट ने एक लो टिक लगा के उनका यहाँ पे स्टॉप लॉस पहले ले लिया। तो फिबोनाची को पहले यहाँ से हम डिलीट कर देते हैं और प्लेन देखते हैं कि आज हुआ क्या। मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, वहाँ से हाई गया, तीन कैंडल अच्छी खासी गई और जो हमारा लेवल था वहाँ से शार्प रिजेक्शन लिया। देखिए ये जो लेवल अच्छा खासा काम करता है, twenty two thousand five four ninety और फाइव वन सेवन के आसपास का जो लेवल है वहाँ से एक शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल बनी और इसने one is to three, one is to four type के रिस्क रिवॉर्ड भी दिए। तो यहाँ पे अगर ये कैंडल पे रेजिस्टेंस मान के किसी ने पुट बाय किया होगा तो उसको अच्छा प्रॉफिट भी हुआ होगा। और उसके बाद मार्केट ने यहाँ पर थोड़ा सा टाइम पास किया और आफ्टर ऑल वन ओ क्लॉक के आसपास जब ये कैंडल वन थर्टी के आसपास बनी ब्रेकआउट की, तो हमारा कंफर्मेशन थोड़ा सा बना कि मार्केट में मूव आ सकता है और twenty two thousand six nineteen के आसपास का ये अच्छा खासा मूव देखने मिला। अब कल क्या हो सकता है, देखिए कल अगर ये जोन में मार्केट ओपन हो जाता है, क्योंकि लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग भी हो गया है, कल अगर यही जोन में मार्केट कहीं पे ओपन हो जाता है तो 22,620 और 517 के बीच में तो हो सकता है यहाँ से जाए, थोड़ा सा रिजेक्शन आ जाए, वापस थोड़ा जाए, थोड़ा वापस रिजेक्शन आ जाए और कहीं ना कहीं ये साइडवेज करके मार्केट ख़त्म हो जाए। तो इस तरीके का एक मूव बन सकता है कल के दिन में। और अगर मार्केट कहीं पे थोड़ा सा गैप अप खुल जाता है तो फिर थोड़ा सा सिनेरियो देखने जैसा होगा, क्योंकि गैप अप खुल के थोड़ा सा नीचे आएगा, थोड़ा सा यहाँ पे कुछ प्राइस एक्शन बना के जब ऊपर निकलेगा तो मार्केट में मेरे ख्याल से एक नया फ्रेश मूव देखने मिलेगा 22,800 की ओर जाने के लिए। तो फिर हम 800 तक का टारगेट रख सकते हैं, तो 200 पॉइंट का एक अच्छा मोमेंटम फिर से मिल सकता है। बट इसके लिए पहले थोड़ा गैप अप ओपन होना बहुत ही ज़रूरी है। गैप अप ओपन होगा तो ये बात पॉसिबल होगी। अगर कहीं गलती से गैप डाउन खुल गया यहाँ पर तो फिर भी वही सिनेरियो है, थोड़ा थोड़ा यहाँ पर टाइम पास करेगा और वापस से 22,600 के आसपास आएगा और या फिर 22,448 के आसपास आएगा। अगर ज़्यादा नीचे मार्केट आता भी है तो यहाँ पर ये अच्छा खासा सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि आज भी देखिए यहाँ पे लो में एसएल गए लोगों के, लेकिन उसके बाद भी मार्केट गया अप। जो लो था वो सडनली इसने तोड़ा और तुरंत ही अच्छा खासा ग्रीन, मतलब नीचे से बाइंग आ रही है। तो सपोर्ट जोन 22,340 का भी सपोर्ट है, उसके नीचे भी सपोर्ट है, और ये एक जोन भी बना देंगे तो वो भी सपोर्ट का काम करेगा। अगर मैं इसको एक जोन बना दूं यहाँ पर तो ये भी सपोर्ट का काम कर लेगा। ये जोन जो आज का लो और ये जो आज के लो को ब्रेक किया है, तो इसको हम थोड़ा सा ग्रीन कर देते हैं ताकि हमें पता चले कि ये सपोर्ट हमने बनाया हुआ है, राइट। तो ये हमारा सपोर्ट है, तो ये हमने एक सपोर्ट की लाइन यहाँ पर बना दी है। सो, देखते हैं अगले वीडियो में और कल का क्या मूवमेंट होता है और उसके अकॉर्डिंगली हम लोग आगे के डिसीजन मेकिंग करेंगे, ठीक है। So thank you very much for watching this video. आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर भी करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you very much, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.